कितना पैसा आपको मांगा गया है एंबुलेंस के लिए?
चालीस हज़ार।
चालीस हजार।
हाँ।
कहाँ से दीजिएगा?
और कहाँ से कर्जा ला के दिए है उसको लाने के लिए।
पैसा दे दिए हैं?
हाँ कर्जा ला के।
काम करने जा रहे थे?
वो होटल में जा रहा था प्लेट धोने के लिए।
प्लेट धोने के लिए, है ना?
हाँ।
एक मासूम बच्चे हैं, रोटी के बिना तड़ तड़पते हैं।
उनका घर भी मिट्टी का है।
घर घर तो आप देख देख रहे हैं कैसा घर है, नहीं घर है, ये सामने प्रेजेंट है। सरकार जो है अपना चेयर चाहिए, इन गरीबों को कौन देखेगा?
भी आए थे एक महीना छुट्टी लेके फिर भी वापस जा रहे हाँ फिर वापस जा रहे थे तो मौत हो गया।
एक महीना पहले यहाँ आए थे, फिर लौट के जा रहे थे। इस गांव के एक पप्पू मांझी की मौत हो गई, जबकि छह लोग अभी भी जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। ये पप्पू मांझी का ही घर है।
दोस्तों, सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले।
पूरे देश में अगर कहीं भी कोई दुर्भाग्यपूर्ण घटना घटती है तो उसमें मरने वाले बिहारी होते हैं। एक बार फिर से उड़ीसा के बालासोर में बड़ी रेल दुर्घटना हुई है, जिसमें भी मरने वाले कई बिहारी हैं। इस वक्त हम नवादा जिले के मररा गांव में मौजूद हैं और इसी गांव के पप्पू मांझी की मौत हो गई है, जबकि छह लोग अभी भी जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। उस जगह पर कई राज्यों के लोगों की भी मौत हुई है और उस राज्य की राज्य सरकार अपने लोगों को सुरक्षित तरीके से अपने राज्य ले जाने के लिए कई प्रयास कर रही है, उन्हें मदद पहुंचा रही है। लेकिन दुर्भाग्य है इस बिहार का और इस बिहार के लोगों का कि उन्हें मदद करने के लिए सरकार का केवल चार सदस्य वहां पहुंचा है, लेकिन सरकार का ना तो कोई एम्बुलेंस ना एयर एम्बुलेंस उस बालासोर में पहुंचा है। ये वही मररा गांव है जहां आप देख सकते हैं कि किस तरह से उस गांव के लोग एक जगह पर बैठकर चिंतित हो रहे हैं, उस घटना के बारे में सोच रहे हैं कि आखिर भगवान को क्या मंजूर था। जो व्यक्ति अपने परिवार और अपने परिवार के बच्चों के लिए, उसका पेट भरने के लिए चेन्नई कमाने के लिए जा रहा था, वो अब इस दुनिया में नहीं रहा और पप्पू मांझी अब कभी भी अपने बच्चों को अपने पिता का प्यार नहीं देगा। और छह लोग अभी भी इस गांव के जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। इस गांव के कुछ लोग हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे। क्या नाम हुआ आपका चचा?
मेरा नाम उमाकांत प्रसाद है और मैं भूतपूर्व सैनिक हूँ।
अच्छा। अच्छा, भूतपूर्व सैनिक हैं।
जी हाँ।
ये चचा भूतपूर्व सैनिक हैं, देश की रक्षा करने वाले हैं। काफी गर्व होता होगा जब आप बिहार के होकर बॉर्डर की पे आप सेवा देते होंगे देश का।
मुझे आप सबों से पर गर्व है, केवल बिहार से नहीं है। मैं आर्मी से रिटायर हूँ और जब मैं आप लोग को देख रहा हूँ तो मेरा हौसला बुलंद हो रहा है कि हमारे यहाँ भी तो मीडिया के लोग पहुँचे हैं, इतना तो किए, लेकिन मेरे सरकार के लोग, कैबिनेट के लोग, एमपी एमएलए विधायक अभी तक कोई नहीं पहुँचा है, कोई नहीं पहुँचा है।
कोई नहीं पहुंचा है। आप ही के गांव के न पप्पू मांझी थे?
जी हाँ, हमारे बच्चे थे वो।
आपके बच्चे थे। हाँ।
जी हाँ, हमारे बच्चे थे, रोटी बेच, एक मासूम बच्चे हैं, रोटी के बिना तड़ तड़पते हैं।
उनका घर भी मिट्टी का है।
घर घर तो आप देख देख रहे हैं कैसा घर है, नहीं घर है, ये सामने प्रेजेंट है।
क्या लगता है कि सरकार गरीबों की बात करती है, गरीबों के उत्थान की बात करती है, है ना?
वो केवल अपना चेयर की बात करती है सरकार, जो है अपना चेयर चाहिए, इन गरीबों को कौन देखेगा?
पप्पू मांझी वहाँ सैर करने तो नहीं न जा रहे थे, घूमने नहीं न जा रहे थे,
नहीं नहीं घूमने जा रहे, रोटी के लिए जा रहे थे, रोटी के रोटी के लिए जा रहे हैं, विकास के लिए जा रहे, पढ़ाई के लिए, हाँ।
रोटी के लिए न जा रहे थे, अपने बच्चों के विकास के लिए जा रहे थे, अपने बच्चों के पढ़ाई के लिए जा रहे थे, अपने परिवार के पालन पोषण के लिए जा रहे थे, है ना?
जी हाँ जी हाँ जी हाँ, सत्य एकदम जाते हैं, हाँ बिल्कुल सत्य है, और बिल्कुल जी हाँ, उम्मीद
कुछ उम्मीद लेकर के जा रहे थे, है ना? कुछ उम्मीद लेकर के जा रहे थे। उनका काफ़ी सपना था कि हम घर बनाएंगे, बच्चे को बेहतर तरीके से पढ़ाएंगे।
हाँ जी हाँ जी हाँ, बिल्कुल सत्य एकदम है।
अच्छा, उनकी मौत के बाद बताया जा रहा है कि चालीस हजार रुपया भी एम्बुलेंस के लिए मांगा जा रहा है।
या बिल्कुल सत्य है। वहाँ से मैं जो फ़ोन किया, बातचीत किया हूँ, उनको चालीस हज़ार रुपया इनको घर से देना पड़ेगा इनको।
हम्म, हम्म।
अब कहाँ से देंगे बेचारे?
सर, दूसरे राज्यों के लोग जो हैं, दूसरे राज्य के सरकार जो हैं, वो काफ़ी मदद पहुंचा रहे हैं, एम्बुलेंस भेजा जा रहा है, एयर एम्बुलेंस भेजा जा रहा है।
कि ओ हो दूसरे राज, हाँ वो तो जी हाँ जी हाँ बिल्कुल, लेकिन
बिहार सरकार भी चाहती तो मंगवा सकती थी उन्हें।
लेकिन नहीं मंग, कुछ देख नहीं रहा है, न सुन रहा है। हमको तो चेयर चाहिए, अब वोट चाहिए, दो चीज़ चाहिए हमको, चेयर और वोट, यही चाहिए।
हम्म, वोट।
बाकी जनता क्या कर रहा है कोई देखने वाला नहीं है।
ये महादलित परिवार के लोग हैं ना, है ना?
महादलित हैं, महादलित हैं।
तो ये महादलित परिवार के लोग हैं, मड़रा गांव के लोग, और इसी दलित महादलित के नाम पर राजनीति होती है पूरे देश में, चाहे वह जीतन राम मांझी हो। मांझी जी आप ही के स्वजातीय ये लोग हैं, और जिस जात के नाम पर आप पूरे देश में, पूरे राज्य में राजनीति करते हैं, लोकसभा चुनाव में पांच सीट मांगने की बात आप कह रहे हैं, जरा इन गरीबों की हालात देख लीजिए। संतोष मांझी ही विधायक बन सकता है, संतोष मांझी ही मंत्री बन सकता है, ना कि पप्पू मांझी को रोजगार मिल सकता था। आप एफआईआर कर दीजिएगा राजीव रंजन के ऊपर, उससे कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। तेजस्वी यादव जी, आप बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं, लालू प्रसाद यादव के आप बेटे हैं, आप सौभाग्यशाली हैं कि आपके माता और पिता दोनों बिहार में राजकीय हैं और दोनों बिहार के मुख्यमंत्री रहे हैं। आप सौभाग्यशाली हैं कि आप दो दो मुख्यमंत्री के बेटे हैं, लेकिन देख लीजिए इस गरीब परिवार का, पिछले तीस सालों से इस बिहार में बर्बादी का ही सितम यहां लाया गया है। जिस प्रकार से ये गरीब जो हैं अपने रोजी रोटी के लिए बिहार के बाहर जाते हैं, बिहार से बाहर लोग जाते हैं, वहां देख लीजिए वही पप्पू मांझी की पत्नी है, उनके छोटे छोटे बच्चे हैं और इन्हीं का पालन पोषण करने के लिए लोग यहाँ जा रहे थे। अंग्रेज अपने देश से पचहत्तर साल पहले ही छोड़कर इंग्लैंड चले गए थे। 75 साल पहले ही हमारा देश जो है वो आज़ाद हो गया था। इस बार हमारा देश जो है वो आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया, इसलिए कि हम लोग आज़ादी का 75 साल पूरा कर लिए। लेकिन देख लीजिए, बिहार में जिस प्रकार से उद्योग कल कारखानों को बेच दिया गया, उसे बर्बाद कर दिया गया, उसी का ये नतीजा है कि वो लोग चिंतित हैं, अपने आंखों में आंसू लिए हुए, क्योंकि रोजी रोटी के लिए, अपने पेट को भरने के लिए ये लोग यहाँ से जा रहे थे। ये पप्पू मांझी की पत्नी है, उनसे मैं फिर बातचीत करूंगा। कितने बच्चे हैं आपको?
तीन बच्चा है सर।
छोटे छोटे बच्चे हैं।
हाँ छोटा छोटा है।
वोट के समय तो कई नेता आते होंगे,
कोई नहीं नेता आ रहा है। वोट के तो आता है अभी कथी के कोई नहीं आ रहा है।
कोई नहीं आया है।
कोई नहीं खाली मुखिया जी आए अब की कोई नहीं अभी आ रहा है।
कितना पैसा आपको मांगा गया है एम्बुलेंस के लिए?
चालीस हज़ार।
चालीस हजार।
हाँ।
कहाँ से दीजिएगा?
और कहाँ से कर्जा ला के दिए है उसको लाने के लिए।
पैसा दे दिए हैं?
हाँ कर्जा ला के।
पैसा दे दिए हैं?
हाँ कर्जा वाला के।
कर्जा ला करके दिए हैं।
हाँ।
अब जरा सोच लीजिए, ये अपने पति को मंगवाने के लिए, मृत पति को, बस केवल उनके मरे हुए चेहरे को ये देखेंगे, उसे मंगवाने के लिए मरने के बाद भी चालीस हजार रुपया ये एम्बुलेंस के लिए दिए हैं। जबकि हकीकत तो यह है कि अगर राज्य सरकार चाहती तो एयर एम्बुलेंस से बिहार के मृतकों को पटना ला सकती थी और वहां से प्रत्येक जिले के एम्बुलेंस से उनके सबको उनके घर तक पहुंचाया जा सकता था। लेकिन कहीं ना कहीं ये सरकार जो है वो अपने निकम्मापन का एक परिचय दे रहा है ऐसी दुर्घटना में। इस गांव के लोग जो हैं उन्हें आप देख लीजिए, वो शोक संतप्त हैं। इस घटना के बाद पूरे गांव में जो है कोहराम मच गया, क्योंकि लोग कोई अपने बेटी की शादी के लिए, कोई अपने बेटे को बेहतर शिक्षा दिलाने के लिए, कोई अपने घर को बनाने के लिए इस गांव को छोड़कर चेन्नई कमाने के लिए जा रहे थे। लेकिन बालासोर में दुर्घटना हुई और उसी में इस गांव के एक पप्पू मांझी की मौत हो गई, जबकि छह लोग अभी भी जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। ये पप्पू मांझी का ही घर है, आप देख लीजिए। ये कोई मंत्री, नेता, विधायक किसी का ये आवास नहीं है। ना ये चिराग पासवान का आवास है, ना ये जीतन राम मांझी का आवास है, ना पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी का आवास है, ना विजय सिन्हा का आवास है, ना ही ये कोई स्थानीय विधायक या स्थानीय मंत्री या कोई स्थानीय सांसद का ये आवास है, बल्कि पप्पू मांझी जो गरीब था, मजदूर था, महादलित था, उसका ये घर है। और इसी मिट्टी के घर को वो ईंट में तब्दील करने के लिए, इसे पक्का बनाने के लिए अपने घर को छोड़कर, अपने इस मिट्टी को छोड़कर, अपने इस मिट्टी को छोड़कर ना चेन्नई जा रहा था। सवाल किससे करेगा सर? हमसे, औरों से, सरकार से सवाल होगा। कौन दोषी है आखिर?
अगर पप्पू मांझी और इस गांव के छह लोगों को यही रोजगार मिल जाता तो शायद पप्पू मांझी कमाने के लिए नहीं जाता। जैसा इस गांव के लोग हैं उनसे हम बातचीत करेंगे, है ना। क्या नाम हुआ आपका माताजी?
घवला देवी।
पप्पू कौन थे आपके?
दूर लगता था।
देवर थे।
हाँ।
अगर यहीं पप्पू को काम मिलता तो वो जाते कमाने के लिए?
नहीं सर, कैसे नहीं कमाने कैसे जाता यहाँ पर।
हैं? कौन काम करने जा रहे थे?
वो होटल में जा रहा था प्लेट धोने के लिए।
प्लेट धोने के लिए, है ना।
हाँ।
पप्पू को जानते थे ना?
हाँ जानते हैं सर।
कौन थे पप्पू?
मेरा रिश्ता में बाबा लगते हैं सर।
बाबा लगते थे।
हाँ।
अगर यहीं उनको रोजगार मिल जाता तो नहीं ना काम करने।
जा रहे थे कमाने खाने के लिए अभी आए थे एक महीना छुट्टी लेके फिर भी वापस जा रहे हैं।
एक महीना पहले यहाँ आए थे, फिर लौट के जा रहे थे।
हाँ फिर वापस जा रहे थे तो मौत हो गया।
तो ये पप्पू के गांव वाले लोग हैं जो अपने आंखों में आंसू लिए बस केवल विलाप कर रहे हैं, पश्चाताप कर रहे हैं कि शायद इन्हें इस बिहार में रोजगार मिल जाता तो पप्पू या फिर इस गांव के और छह लोग चेन्नई काम करने के लिए नहीं जाते। लेकिन दुर्भाग्य है कि एक होटल में प्लेट धोने के लिए भी बिहार के लोग चेन्नई चले जाते हैं। चेन्नई की दूरी आप खुद समझ सकते हैं कि आखिर कितना है। बावजूद 10 से पंद्रह हजार रुपया कमाने के लिए बिहार के मजदूर जो हैं वो चेन्नई चले जाते हैं, मद्रास चले जाते हैं, दिल्ली चले जाते हैं, कन्याकुमारी चले जाते हैं, तमिलनाडु चले जाते हैं। लेकिन फिर भी सरकार इस पर कोई पहल नहीं करती है, बस केवल और केवल गरीबों के उत्थान की बात करती है। लेकिन आज़ादी के 75 साल बीत गए और आज भी गरीब उसी जगह पर है जिस जगह पर आज़ादी से नहीं, आज़ादी के पहले था, उसी जगह पर आज भी गरीब है। बस केवल यहाँ के राजनेता, मंत्री, विधायक और सांसद गरीबों के उत्थान की बात करते हैं। चुनाव के समय इन्हीं की बात करेंगे, दलित महादलितों को आगे लाने की बात करेंगे, लेकिन आज भी ये समाज, ये गरीब, ये मजदूर जहां है उसे देखकर हर किसी को रोना आ रहा है। और मर्रा गांव के ये लोग हैं जो पप्पू मांझी के सब के आने का इंतजार कर रहे हैं कि आखिर कब तक उनका अंतिम दर्शन इस गांव में होगा, क्योंकि वो इसी मिट्टी के लाल थे और न जाने भगवान को क्या मंजूर था कि वो अपने परिवार के भरण पोषण के लिए दूसरे राज्य में भी काम करने के लायक नहीं, बल्कि इस दुनिया में भी अब नहीं रहे।
दोस्तों, सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले।